Hello friends, welcome back to my channel. आगे के लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं। What do animals eat? Animals खाते क्या हैं आखिर? चलिए देखते हैं। यहाँ एक गिलहरी का फ़ोटो दिख रहा होगा आपको। देखिए ज़रा ये क्या खा रही है, थोड़ा कल्पना करिए और सोचिए। अखरोट खाती हैं गिलहरियाँ। और इसी तरह से आप कई तरह के जानवरों के बारे में सोच सकते हैं कि वो आखिर खाते क्या हैं। चलिए देखते हैं यहाँ आगे क्या लिखा हुआ है आखिर। हाँ, यहाँ से स्टार्ट करना हमें। These are called herbivores. Herbivores किसे कहते हैं? हर्बीवोर्स वो होते हैं जो हरी साग सब्जियाँ और प्लांट खाते हैं। जैसे दिखा लिखा गया है play animals which eat only plants और प्लांट प्रोडक्ट्स। मतलब ऐसे जीव होते हैं जो केवल प्लांट खाते हैं या तो उनके प्रोडक्ट्स खाते हैं। जैसे इसमें हम इसमें आप गाय को सोच सकते हैं। गाय के बारे में गाय भी यही खाती है, बकरियाँ, भैंसें हो गई, ये सभी क्या खाती हैं? हरी साग सब्जियाँ, इन यही सब चीज़ें खाती हैं जो पौधों से प्राप्त होती हैं, घास खाती हैं। इसी तरह से आगे बढ़ेंगे तो आता है these are animals which eat other animals. अब ये सेकंड पॉइंट आता है जो कि इस रिलेटेड, इस पॉइंट से रिलेटेड है कि जो ऐसे जीव होते हैं जो अन्य जीवों का सेवन करते हैं वो कार्निवोर्स होते हैं। यानी कि जैसे आप लॉयन को देख लीजिए, शेर होता है, चीता होता है, ये क्या खाते हैं आखिर? मांस खाते हैं। वो मांस किसका होता है? अन्य जीवों का होता है। जैसे आपकी बकरी हो गई, हिरण हो गया, ये सभी बहुत कॉमन एग्जाम्पल हैं, इन्हीं के मांस वो खाते हैं और जिंदा रहते हैं। आगे आता है कैटेगरी ऑमनीवोर्स का, जो दोनों तरह की चीज़ें खाते हैं, मतलब एक चीज़ नहीं, दोनों ही चीज़ें, वो चाहे प्लांट प्रोडक्ट हो चाहे वो आपका एनिमल प्रोडक्ट हो, दोनों ही चीज़ें खाते हैं। उसमें कौन आता है? उसमें हम आते हैं। हम अपने बारे में ही सोच सकते हैं। हम में से ही कई लोग होते हैं जो आप प्लांट प्रोडक्ट भी खाते हैं और एनिमल प्रोडक्ट भी खाते हैं, यानी हरी साग सब्जियों के साथ साथ मांस का भी सेवन करते हैं। ऐसे जीवों को ही ऑमनीवोर्स कहा जाता है। आगे देखिए टेबल 1.6, ये एक एक्सरसाइज के एज it is ही दी गई है। जैसे हर्बीवोर्स का एग्जाम्पल इसमें बताना है, काऊ हो गया, आगे आप बफेलो लिख सकते हैं और गोट भी लिख सकते हैं। कार्निवोर्स में आप लॉयन लिख सकते हैं, आगे चीता भी हो सकता है। मतलब आप इसको सोचिए और इस टेबल को फिलअप करिए। ऑमनीवोर्स में आप ह्यूमन बीइंग डाल दीजिएगा। इधर एक और टेबल दी गई है कि आखिर जो एनिमल होते हैं वो कौन-कौन से फूड खाते हैं। जैसे बफेलो है, बफेलो के लिए क्या लिखा है, ग्रास लिखा है, हे लिखा है, ग्रेन्स लिखा है, यानी क्या खाती हैं, घास खाती हैं, भूसा खाती हैं और जो अनाज होती हैं उसे भी खा लेती हैं। बिल्लियाँ क्या खाती हैं, छोटे जीवों को खाती हैं, पक्षियों को खाती हैं और दूध भी पीती है। और हमने बहुत कॉमन एग्जाम्पल चूहे को देख रखा है जो कि बिल्लियाँ बहुत पसंद करती हैं अक्सर। और चूहे के लिए क्या लिखा गया है, चूहे के लिए एक्सरसाइज के एज it is दिया गया है। चूहा क्या खाता है, तो चूहा क्या खाता है, रोटी खाता है, गेहूँ के दाने हो गए छोटे-छोटे वो खा सकता है और ऐसा बहुत कुछ हो सकता है जो खाता होगा। लॉयन है आपकी मांस खाता है, टाइगर भी मांस खाते हैं। तो इस तरह से आप इसको सोचिए और इस टेबल को कंप्लीट करिए। आगे देखिए लिखा है कि we know that there are many amongst us what do we get sufficient food, who do not get sufficient food. मतलब सही बात है कि हम में से हमारे ही बीच में कई ऐसे व्यक्ति होंगे, कई ऐसे बच्चे होंगे जो कि पर्याप्त मात्रा में भोजन प्राप्त नहीं कर पाते हैं। We need to find ways by which more food can be grown in the country. सही बात है, हमें मतलब इस बात पर विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए, रिसर्च करनी चाहिए कि हम अपने कंट्री में और ज़्यादा फूड कैसे ग्रो कर सकते हैं, कैसे उसका स्केल बढ़ा सकते हैं, ग्रो ग्रोथ स्केल। आगे देखिए, we will need to find ways to ensure that this food is made easily available to each and every one of us. मतलब हमें केवल ग्रोथ से ही मतलब नहीं है, इसे देश के प्रत्येक नागरिक तक ईजिली मतलब आसानी के साथ पहुंचाया जा सके, ऐसे तरीकों पर भी विचार करना होगा, जिससे हर एक व्यक्ति जो हमारे देश का निवासी है, नागरिक है, उसे भरपूर रूप से भोजन की प्राप्ति हो सके। तो कुछ इस तरह से ये Chapter 1 ख़त्म होता है, जो कि class 6th NCERT का चैप्टर है, food where does it come from. Thank you so much for watching this video. Like, share and subscribe.